औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बुत परस्ती क्या है? बुत परस्ती idolatry कहलाती है, Idol Worshipping। बहुत मज़े की बात बताऊं आपको, अंग्रेज़ी की डिक्शनरियों में इसका मतलब लिखा हुआ है कि अल्लाह के सिवा किसी और की पूजा करना, अल्लाह के सिवा किसी और को रेवर करना, एहतराम करना। हैरान कुन बात है। मुझे ये जब मैंने पढ़ा बहुत हैरत हुई कि अल्लाह के सिवा किसी भी चीज़ को अपने जहन में कोई मुकाम देना, कोई अव्वलियत देना या उससे कुछ तवक्को रखना, ये idolatry में आता है। गौर करें क्या कहा गया कि बुत परस्ती सिर्फ पत्थर का तराशा हुआ बुत, उसके सामने बैठ के कुछ रस्में अदा करने का नाम नहीं है। आपकी जहनी एसोसिएशन किस तरह है, किसके साथ है। अब ये बुतों की पूजा जो है, ये लफ्ज़ आम किया गया है और ये असल में इसकी ज़रा हिस्ट्री पे नज़र डालें, ये बहुत ही तवील हिस्ट्री है। It date dates back to prehistoric, यानी जब से इंसान दुनिया में आया है उसने ये बुत परस्ती की है। क्यों? क्योंकि इंसान अंदर से बड़ा कमज़ोर है, तो वो किसी मावराई ताकत को अपनी सपोर्ट में लाने के लिए उसके सामने उसकी इज्जत करता है या उसको बढ़ा चढ़ा के बयान करता है। तो इस वजह से वो मजबूर है। ये हमारे जीन्स में बात उतरी हुई है, हम मादी जोन में रहने वाली मखलूक बन के रह गए हैं। हमें मादी तौर पे अगर कोई चीज़ नज़र आती है, उसका कोई वजूद है, तो हम उसको रेवर करते हैं, उसको रिस्पेक्ट देते हैं या उसको मुकाम देते हैं जहन में। अब ये जो बुत परस्ती का एक और एंगल बड़ा अजीब है।
और वो बड़ा, आप देखें कि इंसानों को पत्थर के बुत की सूरत में तराशा जाता है। अब बुद्धा ने मना किया कि भाई बुत परस्ती नहीं करें, अपने अंदर उतर जाएं तो आपको निर्वाण हासिल हो जाएगा। बुद्धा ने ये बात कही। हुआ क्या कि बुद्धा ही के सबसे ज़्यादा बुत बनाए गए। अब इसी तरह ये जितने भी बुत बने हैं वो किसी ना किसी बड़े आदमी के नाम पे बने हैं या किसी ऐसी डेटी को जिससे कुछ ताकतें मंसूब हों। जैसे हज़रत मूसा के दौर में जब हज़रत मूसा गए हैं पहाड़ पे तो पीछे उन्होंने वो एक बछड़ा बना लिया सोने का। सूरह बकरा में पूरा वो वाक़या दिया हुआ है। तो ये जो है ये अब उनका दौर कब से है, तो ये अंदाज़ा कर लीजिए कि इंसानी शऊर में ये बात किसी ना किसी मादी मज़हर को, मादी तौर पे जो चीज़ मुज़ाहिराती तौर पे मौजूद होगी हमारे सामने और हम उसको रेवर कर रहे हैं। अब उसकी इबादत करना, अब ये लफ्ज़ इबादत को भी ज़रा एग्जामिन कर लें। इबादत कहते हैं, ये लफ्ज़ अबद से है। अबद कहते हैं बात मानने वाले को, और इसकी तस्दीक कुरान की एक आयत है, अलम अहद अलैकुम या बनी आदम ला ताबुदु शैतान। ए बनी आदम, क्या आपसे ये अहद नहीं लिया गया कि शैतान की बात नहीं मानना? अब हमने क्या कर दिया, यानी यहाँ पे बात मानना की है, लेकिन जहाँ पे भी अबद या इबादत, ताबुद का लफ्ज़ आया है वहाँ पे इबादत मुराद लिया और उसको एक रिचुअलाइज फॉर्म ऑफ worshipping, एक रस्म बनाकर हम अदा करते हैं। अब अगर हम देखें ना, नमाज पढ़ रहे हैं और हमारे जहन में अपने ही मसाइल चल रहे हैं, तो आपने अल्लाह की इबादत तो ना की ना, अल्लाह को महसूस तो नहीं किया, तो ये अल्लाह की worshipping नहीं हुई। आप भले नमाज पढ़ रहे हो, वज़ू करके आके आप मुसल्ले पे खड़े हुए, लेकिन आपके जहन में अल्लाह नहीं है, तो आप किसको पूज रहे हैं? अपनी ख्वाहिशों को, अपनी ज़रूरतों को। आप किस लिए सजदा कर रहे हैं? ज़रूरतों के लिए। तो, तो प्रायोरिटी किस चीज़ की हुई? आपकी ज़रूरतों की, आपके मसाइल की, आपकी अहमियत किस चीज़ की है? तो क्या ये फॉर्म ऑफ worshipping दुरुस्त है कि आप अल्लाह के सामने खड़े हैं और आपको अपनी पड़ी हुई है? तो ये कौन सी worshipping है? बात हो रही थी बुत परस्ती की।
बुत इंसान बनाता है तो आप गौर करें इसमें क्या राज है और कुरान ने क्यों मना किया है। जब हम पत्थर से किसी चीज़ को कार्व करते हैं तो असल में हम क्या कर रहे हैं, हमारे अंदर हमारे अंदर एक ख्वाहिश है जिसकी वजह से शैतान ने उस ख्वाहिश को एक्सप्लॉइट किया और आपको लालच दिया किस चीज़ का, हमेशगी का। अब आपको पता है मेरा ये मादी वजूद जो है ये हमेशा नहीं रह सकता, लेकिन आपके मुशाहिदे में कि एक पत्थर हज़ारों साल रहता है, तो ये सबकी ख्वाहिश है कि मेरा स्टैचू बने। तो जब आप किसी डेटी को अहमियत देते हैं, किसी हस्ती को आप ये रेवर करते हैं, यानी उसका एहतराम करते हैं, उसको जहन में एक मुकाम अता करते हैं, तो आप उसकी तस्वीर बनाते हैं पत्थर में। ये हमेशगी का शाखसाना है हमारे जहन का, ये वो साइकोलॉजिकल एंगल है। लेकिन इसका नुकसान क्या है कि आप पे जमूद तारी हो जाता है। जब आपकी फिक्सेशन एक पत्थर में होगी तो आपका जहन पथराया जाएगा। ये जो देखिए ना, अल्लाह का निज़ाम देखें, आप गौर करें कि जो लोग अल्लाह को मानते हैं या नहीं मानते, रिज़्क तो सबको मिल रहा है, वो कोशिशें करते हैं, कामयाब भी होते हैं। ये बड़ी हैरत की बात है मुसलमानों के लिए। कई लोग मुझसे सवाल पूछते हैं कि जी हम इतनी इबादत करते हैं तो ये अंग्रेज़ तो नहीं करते, ये तो वंस अ वीक चर्च चले जाते हैं या कभी कभी वो भी कभी कभी जाते हैं। तो ये क्या बात हुई कि हम इतने पांच वक्त नमाजें भी पढ़ते हैं, तिलावत भी करते हैं और हम दुनिया में सबसे पीछे। तो उसकी वजह है भाई, देखिए अल्लाह का कानून आपको, अल्लाह राज़िक भी है, अल्लाह रहीम व करीम है, और वो रब्बुल मुस्लिमीन नहीं है, वो रब्बुल आलमीन है, लॉर्ड ऑफ द वर्ल्ड्स। क्या मतलब है? वो सिर्फ मुसलमानों के लिए करेगा? नहीं, वो तो अच्छी बात सबको इंस्पायर कर रहा है, वो सभी उसकी मखलूक हैं, वो खालिक है। हमें मखलूक बनने का सलीका नहीं है, हम उसके अलावा जो कुछ भी करेंगे, उसके अलावा जब भी किसी को रेवर करेंगे, उसको अपने जहन में कोई मुकाम अता करेंगे, उसको रिस्पेक्ट देंगे, क्या करेंगे? Idolatry तो करेंगे। ये अंग्रेजी में इसका मतलब दिया हुआ है कि अदर देन god. और हैरत की बात है कि हज़रत मूसा को, यानी जूडाइज्म में, यहूदियत में हज़रत मूसा की जो टेन कमांडमेंट्स हैं, पहली कमांडमेंट क्या है कि तुम मेरे अलावा किसी और की पूजा नहीं करोगे।
यानी अल्लाह ने गोया क्या कहा, ला इलाहा इल्लल्लाह, <laughs> यही कहा ना एक तरह से कि भाई मेरे अलावा, ये पहली कमांडमेंट है कि जूडाइज्म में भी है, क्रिश्चियनिटी में भी है, इस्लाम में भी है। अच्छा, मज़े की बात, ये तीनों मज़ाहिब जो हैं, ये मेन, ये वही के ज़ेर असर जारी हुए। वही का क्या मतलब है? वही का मतलब है कि गैब की इत्तला अल्लाह रब करीम अपने अंबिया, अंबिया कराम के ज़रिए हमें दिलवा रहा है। गैब उन पे फरिश्ता आता था, उनको बताता था कि गैब में से ये इत्तला आ रही है, तो वो बताते थे। तो उसकी वही की रहनुमाई में जो निज़ाम वज़ा किया गया, उसकी वजह से इंसान को ये सकत हासिल हो जाती है कि वो गैब में देख सके। यानी गैब पे पहले तो बिलीव करवाते हैं ना कि अल्लाह है। वो लॉजिकल देखें कि जी किसी ने हमें क्रिएट किया है, वरना ये ख़ुद ब खुद तो नहीं हो सकती क्रिएशन। ये इतनी बड़ी कायनात है, सितारे हैं, सूरज है, फिर निज़ाम शमसी है, कहकशानी निज़ाम है, तो इतनी बड़ी कायनात का इंतज़ाम और इंसराम, ज़ाहिर है कोई हस्ती चला रही है, और उस हस्ती ने ही हमें अपने किसी पर्पस के लिए तख्लीक की है, तो हमें उसको रेवर करना है, यानी अपनी सोचों को उस पर फोकस करना है। अब इससे क्या होता है? अब इससे क्या होता है? आप जब पत्थर पे तवज्जो मरकूज करते हैं तो जमूद आपके अंदर मुंतकिल होता है, ये कानून है। तो जब आप अल्लाह पे अपनी तवज्जो मर-, मबजूल करेंगे, फिर मुर्तकिज़ कर देंगे, फिर मरकूज रखेंगे, तो क्या होगा? अल्लाह की तरफ से आपको फीडिंग आएगी। जो अल्लाह करवाना चाहता है फिर आप वो करेंगे, अपनी करने से बाज आ जाएंगे। तो ये हमेशगी का चक्कर भी निकल गया। देखें ना, ये जो बुत परस्ती है, मैंने आपको उसकी पूरी साइकोलॉजी बता दी कि पीछे ये दो चार पंगे, एक तो ये हमारे जीन्स में आई हुई है क्योंकि हम मादी शऊर में देखते हैं, लिहाजा कोई चीज़ मादी तौर पे हमारे सामने मौजूद होना ज़रूरी है। जब तक आप मादी शऊर में, अब उसी का एक शाखसाना देख लीजिए आज के दौर में, अब दौलत की परस्तिश कर रहे हैं, रेवर कर रहे हैं ना, उसको अहमियत देते हैं, साफ कहते हैं कि दौलत के बगैर कैसे हो सकता है, पैसे के बगैर कैसे काम चलेगा। नहीं जी, कुछ भी है, अल्लाह अल्लाह है, पैसा पैसा है। <laughs> नहीं, ऐसा नहीं है। पैसा इंसान की ईजाद है, अल्लाह की नहीं। अगर अल्लाह ईजाद करता पैसे को, मतलब तख्लीक करता, तो क्या होता? पैसा जो है वो ज़ाहिर है या तो दरख्तों पे उगता तो या ज़मीन से, आप अभी भी सोना तो ज़मीन से निकालते हैं, <laughs> फिर उसको हीरे जवाहरात, ये क्या है? मट्टी है अल्लाह के नज़दीक। इसीलिए इसको जमा करना, इसीलिए इसका इस पे तवज्जो करना गलत करार दिया गया है। अल्लाह ने मना किया कि ये सिस्टम गलत है, इस पे फोकस नहीं करें, क्योंकि आप पत्थर को पूजें या सोने को पूजें, सोना भी मादनियात में से है ना। ये हीरे जवाहरात तो ख़ुद को पत्थर से सजा रहे हैं, क्या होता है जब बंदा मर जाता है? सब यहीं पड़ा रह जाता है, रोज़ का मुशाहिदा है। लेकिन चूँकि हम मादी जिस्म को अहमियत देते हैं, हज़ूर कलंदर बाबा औलिया ने एक मिसाल दी है कि ये मादी जिस्म जो है ये लिबास है, असल इंसान इसके अंदर रहता है। जब हमारा वक्त पूरा हो जाता है तो वो इंसान इस मादी जिस्म को छोड़ के चला जाता है। अगर हमारी अंदर से तवज्जो अपने खालिक की तरफ रहेगी, अपने मालिक की तरफ रहेगी, तो क्या होगा? हमारे अंदर खालिक की तर्ज़ें मुंतकिल होंगी। मेरा ख्याल है कि इतना काफ़ी है।